संडे का दिन है और आज मैं ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ पोहा। और तो पोहे के लिए देखिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल एक बड़ा चम्मच लिया है। इसमें मूंगफली के दाने डालकर मैंने उन्हें फ्राई कर लिया है। मूंगफली से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मूंगफली फ्राई करने के बाद मैंने निकाल ली है और थोड़ा सा ऑयल भी मैंने कम कर दिया, ज़्यादा लग रहा था। तो इसमें दो चम्मच मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं और एक बड़ा कटा हुआ प्याज डाल दिया है। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं पोहे, हेल्दी भी होते हैं। तो इसे फ्राई करने के बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर और एक हरी मिर्च को काट कर इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे मसाले। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है, बड़ी जल्दी से ही ब्रेकफास्ट बन जाता है। एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, नमक डाल दिया ताकि टमाटर जल्दी से जो है सॉफ्ट हो जाए। मसाले को हम भून लेंगे, बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं होती है, इतने ही मसालों से हमारा पोहा बहुत अच्छा बनता है। थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल दूँगी ताकि जो मसाला है वो अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने और इसमें पानी डाल दिया है और यहाँ है पोहा, मैंने दो कप पोहा लिया है यहाँ पर सूखा पोहा। अब इसको जो है भिगो देंगे हम अच्छे से धो के। और यहाँ पर देखिए मैंने मटर भी ऐड कर दिया, आजकल बहुत अच्छे फ्रेश मटर आ रहे हैं। तो मैंने इसमें दो चम्मच समझ लीजिए मटर ऐड किया है, काफ़ी होता है इतना, दो बड़े चम्मच। और यहाँ पे पोहा जो भिगो के रखा था वो भी इसका पानी सूख गया है तो इसमें डाल दिया है पोहा। अच्छे से सारे मसालों के साथ पोहे को मिक्स कर लेंगे, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इस तरह से बना के देखिए। आप चाहें तो इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं, पर मेरे घर में कोई खाता नहीं इसलिए मैं नहीं डालती आलू। तो गैस बंद करने के बाद मैं इसमें एक मतलब आधा नींबू का रस जो है वो निचोड़ दूँगी। तो नींबू से बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है, थोड़ा खट्टा खट्टा, ऊपर से हरा धनिया ऐड कर दिया। आजकल खूब हरा धनिया आ रहा है सर्दियों के टाइम में। तो यहाँ पर ये सारा अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसे सर्व कर दूँगी। ये हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, पौष्टिक और झटपट बनने वाला नाश्ता तैयार है। तो इसे आप चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ ले लीजिए या आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।